हरे कृष्णा तो आज हम आपको दिखाने जा रहे हैं हमने अपने यूगल सरकार के लिए और रामदर्बार के लिए वस्त बनाए हैं तो यह सबसे पहले सीता माता की स्कॉर्ट तियार हो रही है इस तरीए से हमने मदब शॉर्ट में दिखाया आपको इतना टाइम नहीं था दिखाने का पूरा तुरा जल्दे जल्दे मनाया है सब और इस स्कॉर्ट में हमने हाथों से बना कि फूल लगाई है इनों में वजह से बहुत सुन्दर लग रही थी और यह वाइट कलर का सीता माता के लिए टॉप बन रहा है और यह उपर का राम जी के लिए यह वाला राम जी के लिए हाथों से बनाने बड़े थे फूल और यह दोनों के त्यार हो चुकी है यह राम जी का है और यह सीता माता का है और अब हमारे राम जी की धोती बनने शुरू हो चुकी है हरी बूल हमारी दोती का एक पार्ट कंप्लीट हो चुका है और ऐसे हमने दो पार्ट बनाए थे फिर उनको एक साथ जोड़ा था और फिर उसके बाद हमने इसमें फूल लगाए थे और यह दोनों चीज स्यार हो गी थे उनकी और सीता माता की स्कॉर्ट में भी इसी तरह से फूल लगाए थे और बहुत ही सुंदर लग रही थी और अब हम दिखा रहे हैं आपको श्रेकृष्ण जी के और श्री राधारानी के तो यह राधारानी के स्कॉर्ट है इसनों में हमने नीले कलर के फूल लगाए है और फिर उनके अंदर पीच में वाइट स्टोन है यह और इस तरीके से हम बहुत शुनदर लगा रहता है जिस देखने में बड़ी कि प्यारी सुनदर सी स्कॉर्ट बनी थी सrü राधारानी स्विराणी के और श्री राधारानी का बर का है यह इसको पर फेर फूल और ठोड़ी करी थी जादा ड़ाहां आती नहीं है तो बस थोड़ी बहुत जैसे श्री राधा रानी ने चाहिए वसी चीजी हो गई है और अब ये हमारी श्री राधा रानी के वस्त्र त्यार है इनके शॉल अलग इसे ही ले लिये थे वो रेडी मेड थे इनको बाद में दिखाएंगे और अब ये है श्रीकृष्ण जी की धोती स्टार्ट हो चुकिया बननी ये उनकी धोती कामने में एक पार्ट ऐसे बना लिया था और एक और ऐसे दो पार्ट बना के फिर उनको एक साथ जोड दिया था क्योंकि जैसे उनकी पैर आ रहे है तो उस वजह से इस तरीके से ठीक बैठता है और फिर उसमें हमने और सुन्दर बनाने के लिए उसमें फूल लगाए थे बहुत ही सुन्दर लग रही थी और अभी हमारे श्रीकृष्ण जी के भी तियार हो चुके है अब फाइनल लुक क्यासा लगा प्रभू जी को कैसे लगया ये कपड़े ये दिखने के लिए आपको पाट्टू देखना पड़ेगा कि हाँ प्रभू कितने सुन्दर लगे रहे हैं को फाण जे हरे कृष्ण हरे बूल